तो जैसा कि हम बात कर रहे थे D9 chart में शनि और Ketu का युति अगर आपके विभिन्न भावों में हो तो इस युति का किस प्रकार का परिणाम आप लोगों को देखने को मिल सकता है। देखिए, शनि और Ketu का युति हम बात कर रहे हैं D9 chart की, यानी Navamsha चार्ट की। तो आप अपने Navamsha चार्ट में चेक करें, अगर फोर्थ हाउस में आपके ये युति बन रही है तो। देखिए, फोर्थ हाउस में इस युति का जो प्रभाव है थोड़ा अलग प्रकार से हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि एक तरफ जहाँ शनि है उसके साथ Ketu स्थित है। ऐसे में इसका जो प्रभाव है इस युति का वो आपको सेकेंड हाफ ऑफ लाइफ में बहुत गहराई से देखने को मिलेगा। यहाँ पे शनि का स्थित होना दिखाता है कि जातक अपनी मैरिज के बाद अपने घर परिवार के लिए, अपने सुख साधनों के लिए कितना सीरियस है, जातक कितना अनुशासित तरीके से अपने गृहस्थ जीवन को जीने वाला होगा और कितना अपने जो पारिवारिक जो परंपराएं रही हैं, जो रीति रिवाज रहे हैं, उनके प्रति कितना वो सीरियस रहेगा। तो ऐसे में कोई जातक जिसके जीवन में बहुत ज़्यादा अनुशासन हमें दिख सकता है, भले ही आपका फर्स्ट हाफ ऑफ लाइफ कैसा भी रहा हो या आपका जो लगन चार्ट है उसमें शनि या Ketu की युति हो ना हो, या शनि और Ketu का जो प्लेसमेंट है किसी भी भाव में हो, भले ही आपका, लेकिन यहाँ पे जो आपका D9 chart बन रहा है ये आपको सेकेंड हाफ ऑफ लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट करने वाला है। तो शनि और Ketu का यहाँ आना ये दिखाता है कि कोई जातक बहुत ही गहराई से अपने घर के परिवार के मामलों को देखेगा, बहुत ही गहनता के साथ, और कभी-कभी निर्णय लेने में वो देरी भी करेगा, लेकिन उसका जो डेडिकेशन है अपने काम के लिए, घर परिवार के लिए, वो एकदम से फुल रहने वाला है। तो इस बात की प्रबल संभावना कि इस युति के फोर्थ हाउस में होते हुए आप भले ही गृहस्थ जीवन का सुख थोड़ा सा कम प्राप्त करें या फिर आपको असंतुष्टि हो, लेकिन आप अनुशासित बहुत ज़्यादा रहेंगे, डेडिकेशन में बहुत ज़्यादा रहेंगे। अब देखिए, शनि और Ketu की युति वैसे तो वैराग्य उत्पन्न करती है, तो वैराग्य उत्पन्न करने का फोर्थ हाउस में अगर हम देख रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि जातक को एक समय बाद बहुत ज़्यादा लग्जरी, बहुत ज़्यादा पैसे से लगाव नहीं रहेगा, अपनी संपत्ति से बहुत ज़्यादा लगाव नहीं रहेगा, बट वो एक नॉर्मल लाइफ ही जीने को देखेगा। ऐसे में देखिए आपका जो मैरिड लाइफ है उस पर भी थोड़ा सा इसका इम्पेक्ट पड़ सकता है। कभी-कभी अपने पार्टनर के साथ आप उतने ज़्यादा सेक्सुअली एक्टिव ना हो और आपको रिलेशनशिप में उतनी ज़्यादा संतुष्टि मिले ना मिले, ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पे जो मैरिड लाइफ को लेकर और जो गृहस्थ जीवन को लेकर हम देखते हैं, अगर दोनों के संयोजन को लेकर हम देखते हैं तो थोड़ी सी संतुष्टि की संभावना कम ही है। लेकिन ये जो स्थिति है वो ऐसी है कि जातक ज़्यादा शो ऑफ नहीं करेगा सेकंड हाफ ऑफ लाइफ में, अपनी जिम्मेदारियों को बहुत हद तक वो पूरा करेगा, बहुत ही सीरियसली जीवन जिएगा, हमेशा हर मामले को बहुत ही सीरियसली और गहनता के साथ देखेगा।
इसी तरीके से वो अपने कार्य क्षेत्र में भी ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन कर पाएगा, अपने कार्य क्षेत्र में वो बहुत ज़्यादा आगे जा सकता है। इसके अलावा कोई जातक ऐसा हो सकता है जो अपने घर परिवार और अपने कार्य क्षेत्र के मामलों में इतना ज़्यादा बिजी है कि वो अपने जीवन साथी को समय नहीं दे पा रहा, तो ये स्थिति भी आपके साथ बन सकती है। अब देखिए, शनि और Ketu की जो युति है वो वैराग्य की तरफ भी आपको लेकर जाएगी, तो ऐसे में हो सकता है मैरिज के कुछ समय बाद, यानी ज़्यादातर पाँच साल या छः साल के बाद में एक ऐसी स्थिति आपके आ सकती है जहां पर आप थोड़े से डिटेच्ड महसूस कर सकते हैं अपने घर परिवार से, अपने जीवन साथी से, इवन अपनी संपत्ति वगैरह, और उनके बारे में आपके मन में कोई ज़्यादा लगाव वाली जो फीलिंग है वो नहीं रहेगी, या ज़्यादातर आप एकदम कटे-कटे से महसूस करेंगे, आप एकदम अकेलापन सा महसूस करेंगे अपने जीवन में। Fourth House में ये युति है तो आपको किसी भी प्रकार का अगर घर में कोई पूजा पाठ, कोई साधना वगैरह करते हैं या इस प्रकार के कोई भी अच्छी जो गतिविधि है, पॉजिटिव जो गतिविधि है या मेडिटेशन वगैरह अगर आप करते हैं तो आपको उसका जो फल है वो काफ़ी जल्दी मिलेगा, काफ़ी अच्छा मिलेगा। तो इससे ये तो निश्चित है कि आपका जो आसपास का वातावरण है, घर का जो वातावरण है वो काफ़ी अच्छा रहने वाला है। लेकिन एक तरफ जहां आजकल का जो युग है बहुत ज़्यादा भौतिकवादी युग है और उस प्रकार से लोग जीते हैं बहुत ज़्यादा ऐशो आराम के साथ, तो वैसा आपकी लाइफ में थोड़ा कम ही देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे बात आती है आपकी जिम्मेदारियों की, आपकी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है अपने कार्य क्षेत्र के प्रति, अपने घर परिवार के प्रति, उनको पूरा करने का, तो ये आप निश्चित रूप से पूरा करेंगे। लेकिन ये जो स्थिति बन रही है शनि और Ketu की जो युति बन रही है वो आपको एक समय बाद अपने घर परिवार की जो मामले हैं उनसे थोड़ा दूर करेगी और वास्तव में आपको अपने आप को सोचने, अपने लिए कुछ करने के लिए मजबूर करेगी और अपनी वास्तविकताओं को जानने के लिए मजबूर करेगी। ऐसे में हो सकता है घर परिवार के मामलों से आप थोड़ा डिटेच हो सकते हैं कुछ समय बाद, या फिर आप उनमें ज़्यादा रुचि नहीं लेंगे और घर के किसी अन्य सदस्य पर आप वो जिम्मेदारी डाल सकते हैं। बट ये निश्चित है कि ये अगर युति आपके D9 chart के Fourth House में है तो मैरिज के तुरंत बाद आप काफ़ी सीरियसली अपने फैमिली के जो मामले हैं उनको देखेंगे, साथ साथ में आप अपने करियर में भी बहुत ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन करेंगे। अब देखिए, Ketu शनि के साथ स्थित है तो कभी-कभी कुछ निर्णय आपके बहुत ज़्यादा देरी से आ सकते हैं या आपको निर्णय लेने में थोड़ी कठिनाई हो सकती है, और हर निर्णय को बार-बार आप परखेंगे कि आपका क्या निर्णय सही है या गलत है ऐसा। तो ये एक टाइम कंज्यूमिंग वाली बात हो जाती है, थोड़ा सा समय लग सकता है हमेशा। और घर परिवार की जो परिस्थितियां हैं, स्थितियां हैं, वो आपकी बहुत ही अच्छी और नॉर्मल रहने वाली हैं। बट देखा जाए तो जो वास्तव में इंजॉय है जो लाइफ का, वो थोड़ा सा आपकी लाइफ में कम रहेगा और लाइफ को फुली आप इंजॉय नहीं कर पाएंगे इस कंजक्शन की वजह से। तो कुछ ऐसे ही परिणाम आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं जब भी शनि और Ketu का युति आपके D9 chart के Fourth House में बनेगा।